स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अभी तक ये न्यूज़ देख ही लिए लिया होगा कि BSSC मुख्य परीक्षा में कल लगेंगे जैमर, मोबाइल जैमर, जिससे कोई भी मोबाइल या इंटरनेट का सिग्नल सेंटर के आसपास काम नहीं कर सकेगा। मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों ने ये न्यूज़ देख भी लिया होगा, पढ़ भी लिया होगा, जान भी लिया होगा। मेरा सवाल ये नहीं है कि ये जैमर लगने से क्या होगा। मैं आप आप आपसे पूछना चाहता हूँ, आप अपने दिमाग पे जोर लगा के एक बात, एक पॉइंट, कुछ पॉइंट्स की बातें बताना चाहता हूँ, वो सोचो ये सही है या गलत है। जैमर लगने से इंटरनेट बंद हो जाएगा, कॉल्स बंद हो जाएंगे, बहुत बढ़िया हो जाएंगे, बट इससे क्या जो भी चोरी और जो भी कदाचार या जो भी पेपर आउट पेपर लीक होता है वो रुक जाएगा? है? सोचो आप, आपको लग रहा है जैमर लग गया तो कॉल नहीं होगा, इंटरनेट से इधर उधर नहीं जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो लड़के 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख या बड़े बड़े मंत्री मिनिस्टर हैं जो अपना पैरवी लगा के, अपना सेटिंग गेटिंग करके, जैक लगा के गवर्नमेंट जॉब में घुसना चाहते हैं, वो लोग क्या इंटरनेट से, व्हाट्सएप से अपने पास क्वेश्चन और सॉल्यूशन और सारा कुछ मंगवाते होंगे? हैं नहीं ना? हाँ, लेकिन निकलता है, आपके पास आता है, आप न्यूज़ देखते हो कि भाई व्हाट्सएप पे आया, ये आया, वो आया, ये कैसे होता है? सो आपको भी मालूम है, क्योंकि जो बड़ी मछलियां हैं जब वो गबन कर रही होती हैं, जब वो इधर उधर हेरा फेरी झोल झाल घोल माल कर रही होती हैं, तो उसमें बीच में जो छोटे छोटे जो छुटभैया दल्ले होते हैं जो इधर उधर पास कर रहे होते हैं, तो वो फोटो खींच के कहीं पे हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये कमा ले, इसके लिए वो ऐसा करते हैं, वो जो कहीं से निकालते हैं, कहीं से कुछ करते हैं, इधर उधर भेज देते हैं। तो होगा क्या, जो बड़ी मछली जो घोटाला करने वाला, जो क्वेश्चन आउट करने वाला है, जो छिपाने वाला है, जो सब कुछ करने वाला है, उनके पास तो तस्तरी में रख के होम डिलीवरी हो जाएगा। दारू का होम डिलीवरी होता है ना यहाँ, आपको मालूम है। उसी तरीके से क्वेश्चन का जो होम डिलीवरी है वो तो होएगा ही होगा, बड़ी मछली के पास प्राइवेटली पार्सल में पहुंचेगा सब कुछ। लेकिन बीच में जो छुट भैया नेता सब जो निकाल लेते थे, इधर उधर कर लेते थे और जिससे न्यूज़ फैल जाता था, वो अब नहीं हो पाएगा। वो नहीं हो पाएगा तो अंदर से अंदर सेटिंग भी हो गया और लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि क्वेश्चन आउट भी हुआ था, क्योंकि कोई उसको निकाल के वहाँ से इधर उधर ये नहीं कर पाएगा। हाँ, कई बार ऐसा भी होता है कि वहाँ पे अंदर में कुछ गोलमाल हो रहा होता है तो किसी के पास इंटरनेट मोबाइल होता है तो फोटो खींच के वहीं से वायरल कर देता है, लाइव कर देता है, ऑनलाइन कर देता है, तो लोगों में फैल जाता है। अब ये भी नहीं होगा, आम आदमी का तो होगा नहीं, जो बड़ी मछलियां हैं उनके उनके पास तो होम डिलीवरी तस्तरी में रख के, पैकेट में रख के, पार्सल में रख के पहुंच गया, क्वेश्चन सॉल्यूशन सब कुछ हो जाएगा। लेकिन वहाँ पे कुछ हो रहा है तो बच्चे जो निकाल के वहाँ पे लाइव करते थे कि देखो यहाँ पे ऐसा घोलमाल हो रहा है, झोलझाल हो रहा है, कदाचार हो रहा है, वो भी नहीं निकल पाएगा। तो समझो, कई बच्चे मेरे को फ़ोन करके बोल रहे हैं तो ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, जैमर लगेगा। जैमर तो हर परीक्षा में लगता है, फिर भी क्वेश्चन आउट होता है, फिर भी लोग आ, सेटिंग गेटिंग करके पास हो जाते हैं। अभी जैमर लगाने से ये आपका कोई भला होने वाला नहीं है। होगा ये कि बड़ी मछलियाँ, वो तो जो शार्क हैं, बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, उनके पास तो पहुँच ही जाएगा। हाँ, बीच में जो छुटभैये नेता इधर उधर दो तीन हज़ार रुपये लेके हेरा फेरी गबन करते थे, वो नहीं कर पाएंगे, वो वो सारा कुछ आउट नहीं हो पाएगा और इससे न्यूज़ नहीं फैलेगा और आयोग को कहने के लिए बहुत अच्छा से मिल जाएगा कि हमने देखो जब मार्केट में कुछ फैला ही नहीं, न्यूज़ आया ही नहीं, कुछ आया ही नहीं, तो बहुत अच्छे से परीक्षा हो गया और अंदर ही अंदर सब घोटाला हो गया। ये तो मेरा पहला पॉइंट था। अब दूसरा पॉइंट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दूसरा पॉइंट आप सोचो कि हमारे बिहार में जितनी भी परीक्षाएं होती हैं उसमें जो कदाचार अनियमितता होती है, वो जो फॉल्टी सिस्टम है एक एग्ज़ाम का, आपको क्या लगता है इससे हो जाएगा? क्या आप इस बात का समर्थन नहीं करते हो कि पूरा एग्ज़ाम ऑनलाइन होना चाहिए, जैसे और सब बैंक वगैरह का, एसएससी वगैरह का या रेलवे वगैरह का होता है, उसमें भी कदाचार होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन प्रतिशत जो है वो कम हो जाता है। तो एक जो इंडिया इतना तरक्की कर गया, बिहार के इंजीनियर्स और डॉक्टर्स और आईटी सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल पता नहीं क्या क्या नासा में जाके, माइक्रोसॉफ्ट और गूगल में जाके बड़ा बड़ा सॉफ्टवेयर बना देते हैं, बिहार में आयोग के लिए परीक्षा कंडक्ट करने के लिए एक सॉफ्टवेयर नहीं बना सकते हैं, फुल फुल प्रूफ बना सकते हैं। तो ये छोटा छोटा ये सब लेके लोगों को खुश करा, भाई जैमर लग गया, ये लग गया, वो लग गया, वो लग गया। तो भाई मेरे बिहार का जो शिक्षा व्यवस्था है, अगर आप चाहते हो कि सुधरे, अच्छा ये हो, तो ये जैमर वैमर से कुछ नहीं होने वाला है। इसके लिए ऑनलाइन एग्जामिनेशन होना चाहिए, जिसके लिए आपको आवाज़ उठाना पड़ेगा। हम्म, अगर आप ईमानदारी से अच्छे स्टूडेंट हो, ईमानदारी से पढ़ते हो, तब तो आपको मेरी बातें अच्छी लग रही होंगी, लेकिन जो लोग सेटिंग गेटिंग करने वाले हैं उनको मेरी बातें बुरी लग रही होंगी, क्योंकि रिटर्न में ही सारा सेटिंग गेटिंग होता है। ऑनलाइन में तो थोड़ा मुश्किल है, उसमें भी होता है लेकिन उसमें मुश्किल है, लेकिन इसमें जो पेपर में जो ऑफलाइन होता है, पेपर पे लिखा जाता है, उसमें खूब होता है। तो इसलिए सब कुछ सारा एक से एक नया टेक्नोलॉजी आया, नया मोबाइल आता है, नया एंड्रॉयड आता है, नया मोटरसाइकिल आता है, नया टीवी आता है, सब लॉन्च हो जाता है बिहार में, लेकिन एग्ज़ाम का एक नया टेक्निक नहीं आ सकता है। हुँ? मंशा में कमी है। सोचिए, खुश मत होइए, ठीक है जैमर लगा हुआ है, बहुत लड़के सब खुश है कि जैमर लग रहा है, जैमर लग रहा है, बहुत सारे टीचर्स भी बहुत सारा रिव्यू दे रहे हैं, बट मैं खुश नहीं हूँ। मैं जान रहा हूँ कि जैमर लग रहा है, ये सब बस छोटी छोटी मछलियाँ जो फैला देती हैं न्यूज़ ना, उनको रोकने के लिए ये किया गया है, ये नहीं है। आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप मेरी बात से सहमत हो तो लिखिए, नहीं सहमत हैं तो वो भी लिखिए, मैं आपका व्यू जानना चाहता हूँ। और दिमाग खोल कर सोचिए कि क्या जो हो रहा है सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगा और रिप्लाई भी करूँगा। धन्यवाद।